हेलो स्टूडेंट्स, इस चैप्टर में हमें दो तरह के विलयन के बारे में पढ़ना है। पहला है गैसों का द्रव में विलयन और दूसरा है ठोसों का द्रव में विलयन। और साथ ही साथ हमें इन दोनों विलयन की विलेयता के बारे में भी पढ़ना है। और यहाँ पे हमें देखना है कि इनकी विलेयता जो है किस किस कारकों से प्रभावित होती है। तो इस वीडियो में हम इस फर्स्ट विलयन यानी गैसों का द्रव में विलयन इसके बारे में पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ पे हम सबसे पहले देखेंगे कि गैसों का द्रव में विलयन किस प्रकार से बनता है। तो हम जानते हैं कि सभी विलयन जो होते हैं वो विलेय और विलायक दोनों के मिलाने से बनते हैं। तो हम देखेंगे कि अगर हमारा जो विलेय पदार्थ है वो एक गैस हो और जो विलायक है वो द्रव हो, यानी हम द्रव में गैस को डालकर उसको विलेय करते हैं, तो यहाँ पे जो विलयन बनेगा इस केस में ये विलयन ही कहलाएगा गैसों का द्रव में विलयन। तो उदाहरण के लिए हम देख सकते हैं जैसे कि अगर हम अमोनिया गैस को एन एस थ्री यानी अमोनिया गैस को हम जल में डालकर विलयन बनाते हैं तो यहाँ पे जल जो होगा यानी जो द्रव है वो विलायक की तरह कार्य करेगा और अमोनिया गैस विलेय की तरह। तो यहाँ जो विलयन बनेगा ये विलयन गैसों का द्रव में विलयन का ही एक उदाहरण होगा। अगला उदाहरण हम देख सकते हैं, मान लीजिए हम हीलियम गैस को लेके जल में विलय करते हैं तो जल यहाँ पे विलायक होगा और हीलियम गैस जो है विलय होगी और यहाँ पे जो विलयन बनेगा वो इसी प्रकार का विलयन होगा। अब आगे हम देखेंगे कि क्या सभी गैसें किसी विलायक में एक जितनी ही विलय होती हैं। तो इसको समझने के लिए हम देख रहे हैं कि इन दोनों विलयनों में हम जल का एक एक आयतन ले रहे हैं। तो अब अगर हम देखते हैं कि इस विलयन को हम बना रहे हैं तो जल के एक आयतन में हम अमोनिया गैस को हम अधिकतम कितना घोल पाएंगे, तो ये लगभग 1300 आयतन तक घुल जाती है। मतलब जल के एक आयतन में 1300 आयतन अमोनिया गैस घुल जाएगी। वहीं इस प्रकार के विलयन में हम देखते हैं कि जल का एक आयतन लेते हैं तो उसमें हीलियम गैस का केवल ज़ीरो दशमलव एक आयतन ही विलय हो पाता है। तो हम देख रहे हैं कि एक ही विलयन में, एक ही विलायक में उतनी ही मात्रा लेने पर भी हम देख रहे हैं कि जो गैस है अलग-अलग होने पे उनकी विलेयता भी अलग-अलग हो जा रही है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो गैसों की द्रव में विलेयता होती है वो अलग-अलग होती है। तो इसलिए हम गैसों की द्रव में विलेयता को व्यक्त करने के लिए एक इकाई का उपयोग करते हैं जिसे हम कहते हैं अवशोषण गुणांक। इसको हम अल्फा से प्रदर्शित करते हैं। तो अवशोषण गुणांक को समझने के लिए पहले यहाँ पे हम इसका सूत्र देखेंगे, फिर सूत्र के द्वारा हम परिभाषा को बनाएंगे। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि अगर हम अवशोषण गुणांक देख रहे हैं किसी भी गैस का, तो पहले हम उसका ताप जो है स्थिर कर लेते हैं, क्योंकि ताप को हम बदलेंगे तो विलेयता वैसे भी बदलने लगती है। तो इसलिए हम पहले ताप को स्थिर करते हैं। तो स्थिर ताप पे जो अवशोषण गुणांक होता है यानी अल्फा जो होता है वो बराबर होता है We not upon में स्मॉल पी इंटू we के। तो यहाँ पे हम समझेंगे कि इस सूत्र में इन संकेतों का क्या अर्थ है। तो इन संकेतों को समझने के लिए हम यहाँ पे एक छोटा सा फिगर बना लेते हैं। तो मान लेती, मान लीजिए कि हमने यहाँ पे एक विलयन बनाया हुआ है और ये जो विलयन है, इस विलयन में हम देख रहे हैं कि द्रव में गैस घुली हुई है, यानी ये द्रव है और इस द्रव में हमने यहाँ पे गैस विलय किया है। तो हम देख रहे हैं कि जो द्रव है, उस द्रव का जो आयतन होगा, इस द्रव का जो आयतन होगा उसी को हम वी से दिखा रहे हैं। ये वी जो है द्रव का आयतन है। और फिर हम देख रहे हैं कि जो गैस हमने यहाँ पे विलय की है, उस गैस का यहाँ पे जो आंशिक दाब होगा वो दाब ही यहाँ पे हम स्मॉल पी से दिखा रहे हैं। और इस गैस का यहाँ पे जो विलय गैस है, इस गैस का जो आयतन है उसको हम we not से दिखा रहे हैं। तो अब हम यहाँ पे परिभाषा बनाने के लिए यहाँ पे सूत्र में हमें जो दिया हुआ है उसमें जो नीचे दिए हुए हैं उनको हम एक मान लेंगे। तो मान लेते हैं कि यदि P यानी P है यहाँ पे गैस का आंशिक दाब, उसका मान एक है और V यानी जो ये द्रव का आयतन है वो भी यहाँ पे एक है। तो उस केस में हम देखते हैं P और V का मान एक रखने पे अल्फ़ा यानी अवशोषण गुणांक जो है वो बराबर हो जाएगा we not के यानी गैस के आयतन के। तो अब हम यहाँ पे परिभाषा बनाने के लिए इसी का उपयोग करेंगे। तो हम इसका उपयोग करके परिभाषा लिख सकते हैं कि पहले तो हम ताप को स्थिर लेंगे। तो परिभाषा होगी कि स्थिर ताप पर द्रव के इकाई आयतन में, द्रव का आयतन जो है यहाँ पे एक दिया हुआ है, तो यानी हम कह रहे हैं कि द्रव स्थिर ताप पर द्रव के इकाई आयतन में घुलित गैस जिसका आंशिक दाब जो है इकाई है, तो यानी द्रव के इकाई आयतन में घुलित आंशिक दाब वाली गैस का जो आयतन होगा वो आयतन ही उस गैस का उस विलयन में अवशोषण गुणांक कहलाएगा। तो यहाँ से हम अवशोषण गुणांक की परिभाषा लिखेंगे। स्थिर ताप पर द्रव के इकाई आयतन में घुलित इकाई आंशिक दाब वाली गैस का आयतन उस गैस का उस विलयन में अवशोषण गुणांक कहलाएगा। तो सेम यही परिभाषा हमें यहाँ पे अब लिखनी है। तो परिभाषा हमने यहाँ लिखी है कि स्थिर ताप पर द्रव के इकाई आयतन में घुलित इकाई आंशिक दाब वाली गैस का आयतन उस विलयन में गैस का अवशोषण गुणांक कहलाता है। अब आगे हम देखेंगे कि गैस की द्रव में विलेयता जो है वो किन किन कारकों से प्रभावित होती है।
तो यहाँ पे तीन कारक हैं। पहला है गैस व द्रव की प्रकृति पर, मतलब विलयन बनाने के लिए हम जो गैस और द्रव ले रहे हैं वो किस प्रकार के हैं, विलेयता जो है इस पर निर्भर करती है। दूसरा है ताप पर और तीसरा है दाब पर। तो ये तीनों कारक किस प्रकार से विलेयता को प्रभावित करते हैं उसको आगे हम देखेंगे। तो सबसे पहले हम विलेयता को प्रभावित करने वाले पहले कारक यानी गैस व द्रव की प्रकृति को देखते हैं। तो मान लीजिए हमने एक गैस ली हुई है और उस गैस को हम अलग-अलग प्रकार के द्रव में विलय कर रहे हैं। तो मान लीजिए हम द्रव फर्स्ट में इसको विलय कर रहे हैं और हम देख रहे हैं कि ये गैस जो है द्रव में पूरी तरह से विलय हो जा रही है। वही मान लीजिए अगर हम गैस को द्रव सेकंड में विलय कर रहे हैं और विलय करने पे उसमें अगर अल्प विलय हो रही है और थर्ड में हम देख रहे हैं कि वो अविलय रह जा रही है, तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि जो गैस की इन द्रव में विलेयता है वो यहाँ पे द्रव की प्रकृति पर निर्भर कर रही है। द्रव को अलग-अलग लेने पे हम देख रहे हैं कि उनकी विलेयता भी जो है अलग-अलग हो जा रही है। तो इस प्रकार से हम यहाँ पे कह सकते हैं कि जो द्रव, यहाँ पे जो गैस की विलेयता है वो द्रव की प्रकृति पर निर्भर कर रही है। इसी प्रकार से मान लीजिए हमने एक द्रव लिया और उसमें गैस फर्स्ट को डाला और मान लीजिए ये जो गैस है वो इस द्रव में पूरी तरह से विलय हो गई। अब यहाँ पे हम इसी द्रव में गैस सेकंड को डाल रहे हैं जो मान लीजिए कि इस द्रव में अल्प विलेय है। अब मान लीजिए कि हम इसी द्रव में एक तीसरी प्रकार की गैस को मिला रहे हैं जो मान लीजिए कि इस द्रव में अविलेय है। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि एक ही द्रव लेने पर भी अगर हम अलग-अलग गैसें ले रहे हैं तो यहाँ पे जो विलेयता है वो भी परिवर्तित हो रही है, यानी गैस की प्रकृति पे भी यहाँ पे विलेयता निर्भर करती है। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि द्रव की प्रकृति और गैस की प्रकृति दोनों ही यहाँ पे विलेयता को प्रभावित करती हैं। विलेयता को प्रभावित करने वाला अगला कारक है ताप। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि गैस के जो द्रव में विलेयता है वो ताप के व्युत्क्रमानुपाती होती है। मतलब कि अगर हम विलयन के ताप का मान बढ़ाते हैं तो जो विलेयता होगी गैस की वो घट जाएगी, अगर हम ताप को घटाएंगे तो विलेयता बढ़ जाएगी। तो हम समझेंगे कि ऐसा क्यों होता है। तो मान लीजिए हमने एक यहाँ पे विलयन लिया हुआ है और विलयन में हम देख रहे हैं कि हमारा द्रव है और द्रव में गैस घुली हुई है। तो अगर हम इसके टेम्परेचर को यहाँ पे अगर हम बढ़ाएंगे टेम्परेचर को, तो हम देखते हैं कि जो यहाँ पे गैस के कण होते हैं वो इस विलयन से निकल के बाहर वायुमंडल में चले जाते हैं। तो अगर यहाँ पे हम देखते हैं कि ताप के बढ़ाने से जो गैस के कणों में कमी आएगी, यानी हम कह सकते हैं कि जो गैस की द्रव में विलेयता है वो घट जाएगी। तो इस तरह से ताप बढ़ रहा है तो विलेयता घट रही है, और वहीं अगर हम ताप को घटाएंगे तो विलेयता का मान बढ़ेगा। तो इस तरह से ये दोनों एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती होते हैं।
विलेयता को प्रभावित करने वाला अगला कारक है दाब। तो हम इसमें देखेंगे कि दाब जो होता है वो किस प्रकार से विलेयता को प्रभावित करता है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि गैस की जो द्रव में विलेयता है वो दाब के अनुक्रमानुपाती होती है। मतलब कि अगर हम विलयन के दाब में वृद्धि करेंगे तो विलेयता भी जो है बढ़ेगी, और अगर हम दाब में कमी करेंगे तो जो गैस की द्रव में विलेयता है उसका मान घटेगा। तो दाब जो है वो गैस की द्रव में विलेयता प्रकार प्रभावित करती है, उसको समझने के लिए हेनरी ने एक नियम दिया था जिसको हम हेनरी का नियम कहते हैं। तो इसे हम अगली वीडियो में विस्तार से पढ़ेंगे।